Hello students, how are you? Welcome to my YouTube channel Pankaj physics Gulati. Students, आपको इस चैनल पर ना केवल ग्रेजुएशन फिजिक्स के टॉपिक्स की सबसे आसान एक्सप्लेनेशन देखने को मिलती है, बल्कि आपको साथ ही साथ ये भी बताया जाता है कि आपको एग्जाम में क्या और कैसे लिख के आना है, ताकि आप सिर्फ एक वीडियो देख के ही अपने नोट्स बना सकें और एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। तो स्टूडेंट्स, आज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पाइए नोटिफिकेशन मेरी नई वीडियो का सबसे पहले। इसी कैटेगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे BSc second sem properties of matter and kinetic theory of gases unit 1 के एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है moment of inertia of a hollow sphere. तो students, moment of inertia of hollow sphere निकालने से पहले आपको पता होना चाहिए आखिरकार hollow sphere होता क्या है। देखिए स्टूडेंट्स, hollow sphere एक जस्ट सॉलिड स्फीयर ही होता है जिसके बीच में से हमने एक छोटा सा कंसेंट्रिक सॉलिड स्फीयर रिमूव किया होता है, ताकि हमारे पास hollow sphere के अंदर दो दो रेडियस फॉर्म हो जाए, एक होगी आउटर रेडियस, एक होगी इनर रेडियस। पहले हम इस hollow sphere का moment of inertia फाइंड करेंगे डायमीटर के अबाउट। आइए डायग्राम के थ्रू समझते हैं। ये है हमारा hollow sphere और ये solid sphere, concentric solid sphere हमने इसमें से रिमूव कर दिया है और हमारे पास यहाँ दो दो रेडियस फॉर्म हो गई हैं, एक है इनर रेडियस R1 और एक है आउटर रेडियस यहाँ से लेके यहाँ तक R2। R2 जो है वो R1 से बड़ा है और hollow sphere का जो सेंटर हमने लिया है वो O लिया है। तो डायमीटर आपको लेना है, कोई भी आप डायमीटर चूज कर सकते हैं। हमने अपने कन्वीनियंस के लिए AB diameter choose कर लिया इस hollow sphere का। तो पहले हम इस hollow sphere का moment of inertia निकालेंगे इस डायमीटर AB के अलोंग। तो स्टूडेंट्स, पहले आप हेडिंग क्या बनाएंगे फर्स्ट पॉइंट में, अबाउट इट्स डायमीटर। डायमीटर का आप नाम मेंशन कर देंगे AB। तो स्टूडेंट्स, इसमें क्या लिखेंगे आप, let us consider a hollow sphere of mass m and having outer and inner radii R2 and R1 respectively. तो हमने एक hollow sphere चूज कर लिया जिसका मास है कैपिटल M और इसकी आउटर रेडियस है, बड़े वाली रेडियस है R2 और इनर रेडियस में छोटे वाली रेडियस है R1। तो mass per unit volume of hollow sphere कितना हो जाएगा, एक यूनिट वॉल्यूम में कितना मास होगा इस hollow sphere के अंदर, वो हम कैसे निकाल सकते हैं, मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम करके। मास इसका लेना है आपको, hollow sphere का टोटल मास लेना है, वॉल्यूम किसका लेना है, इस पूरे hollow sphere का वॉल्यूम लेना है। मास हमने इसका लेट किया है m, और आप जानते हैं hollow sphere का जो वॉल्यूम होता है वो होता है 4/3 पाई R2 का क्यूब माइनस R1 का क्यूब। पहले आपको बड़े वाली रेडियस का क्यूब करना है, माइनस करना है छोटे वाली रेडियस का क्यूब। R2 हमारी आउटर रेडियस है और R1 हमारी इनर रेडियस है, R2 R1 से बड़ा है तो पहले आपको R2 लिखना पड़ेगा। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे एग्जाम के अंदर। तो 3 ऊपर चला जाएगा तो ये आ जाएगा 3m upon 4 pi R2 का क्यूब माइनस R1 का क्यूब। ये आ गया हमारा mass per unit volume of hollow sphere, जिसको हमने फर्स्ट इक्वेशन दे दिया। देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप इस hollow sphere का moment of inertia निकालना चाहते हैं AB के अबाउट, तो हम ये मान के चलेंगे कि ये hollow sphere जो है बहुत सारी कंसेंट्रिक थिन सफेरिकल शेल से मिला के बना है और इसमें जो एलिमेंटल पार्ट होगा वो एक थिन कंसेंट्रिक सफेरिकल शेल होगी। ऐसी ही एक हम थिन सफेरिकल शेल जो है यहाँ पर कंसिडर करेंगे। पहले आपको वो बनाना पड़ेगा एक थिन कंसेंट्रिक शेल।
ये है हमारा एक एलिमेंटल पार्ट इस hollow sphere का। ऐसी ऐसी बहुत सारी थिन स्फेरिकल शेल से मिला के ये hollow sphere बना होगा, हम ये मान सकते हैं। और इसको हम शेडेड कर देते हैं ताकि ये अलग से विजिबल हो आपके एग्जामिनर को और आपको भी करने में आसानी रहे। और इसकी जो थिकनेस ली है हमने यहाँ से लेके यहाँ तक, ये हमने dx ले ली। और इसकी जो रेडियस ली है यहाँ से लेके यहाँ तक इस एलिमेंटल पार्ट की, मीन्स थिन स्फेरिकल शेल की, वो हमने x ले ली, मीन्स O से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो x होगा। तो आप लाइंस में क्या लिखेंगे, in order to find moment of inertia, moment of inertia का मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ MI, MI of hollow sphere about AB, let us consider that it is made up of large number of concentric thin spherical shells. अगर आप moment of inertia निकालना चाहते हैं hollow sphere का डायमीटर AB के अबाउट, तो आपको ये मान के चलना पड़ेगा कि जो hollow sphere है वो बहुत सारी कंसेंट्रिक थिन स्फेरिकल शेल से मिला के बना है। Consider one such shell of radius x and thickness dx। आपने एक शेल ले लेनी है, थिन स्फेरिकल शेल ले लेनी है, जिसकी रेडियस होगी x और थिकनेस इसकी होगी dx। तो स्टूडेंट्स इस एलिमेंट्री शेल का वॉल्यूम कितना होगा, आइए देखते हैं। Volume of elementary shell will be equal to surface area of elementary shell multiply thickness of elementary shell. अगर इस शेल की रेडियस x है तो उसका सरफेस एरिया कितना होगा, क्योंकि ये स्फेरिकल शेल है तो उसका सरफेस एरिया होगा 4 पाई मल्टीप्लाई रेडियस का square, means 4 pi into x square multiply thickness कितनी है इस एलिमेंट्री शेल की, वो है dx। तो ये आ गया वॉल्यूम एलिमेंट्री शेल का 4 पाई x square dx। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट सेक्शन में हम क्या करेंगे, इस एलिमेंट्री शेल का मास निकालेंगे। वो हम कैसे निकालेंगे, मास पर यूनिट वॉल्यूम को मल्टीप्लाई करेंगे इसके वॉल्यूम से, इस एलिमेंट्री शेल के वॉल्यूम से, तो हमें इसका मास मिल जाएगा। फिर हम इसका moment of inertia फाइंड करेंगे डायमीटर के अबाउट, और फिर उसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो हमें पूरे hollow sphere का moment of inertia मिल जाएगा इस डायमीटर के अलोंग। तो स्टूडेंट्स ये सारे स्टेप्स अब देखे जाएंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स लास्ट सेक्शन में हमने यहाँ तक कर लिया था, mass per unit volume of hollow sphere निकाल लिया था, जो कि निकल गया था 3m/4 pi r2 का क्यूब माइनस r1 का क्यूब, उसको फर्स्ट इक्वेशन दिया था। और वॉल्यूम निकाल लिया था हमने इस शेडेड पोर्शन का, मींस इस एलिमेंट्री शेल का, जो कि निकल के आया था 4 पाई एक्स स्क्वायर dx, इसको हमने सेकंड इक्वेशन दिया था। अब हम इस एलिमेंट्री शेल का मास निकालेंगे, तो आप लाइन लिखेंगे mass of elementary shell is given by, mass of elementary shell को हमेशा हम dm से डिनोट करते हैं, चाहे कोई भी टॉपिक हो। Mass per unit volume of hollow sphere multiply volume of elementary shell. अगर आप mass per unit volume of hollow sphere को मल्टीप्लाई कर देंगे एलिमेंट्री शेल के वॉल्यूम से, तब आपको मास मिल जाएगा एलिमेंट्री शेल का। तो mass per unit volume of hollow sphere हमने फर्स्ट इक्वेशन में निकाला हुआ है, जिसकी वैल्यू है 3m/4 pi r2 का क्यूब माइनस r1 का क्यूब, और वॉल्यूम निकाला हुआ है एलिमेंट्री शेल का सेकंड इक्वेशन में, जिसकी वैल्यू है 4 पाई एक्स स्क्वायर dx। तो 4 पाई से 4 पाई कैंसिल कर देते हैं, तो dm की वैल्यू आ जाएगी 3m/r2 का क्यूब माइनस r1 का क्यूब एक्स स्क्वायर dx। ये हमारा थर्ड इक्वेशन आ चुकी है। तो स्टूडेंट्स हम इस एलिमेंट्री शेल का मास निकाल चुके हैं। अब हमें इस एलिमेंट्री शेल का moment of inertia निकालना है डायमीटर के अबाउट। डायमीटर के अबाउट हम जानते हैं जो स्फेरिकल शेल होती है उसका moment of inertia होता है 2/3 मास मल्टीप्लाई रेडियस का स्क्वायर। मास किसका लेंगे, एलिमेंट्री शेल का लेंगे, रेडियस किसकी लेंगे, एलिमेंट्री शेल की लेंगे। तो आप लाइन लिखेंगे moment of inertia of elementary shell about diameter is given by moment of inertia of elementary shell जो डायमीटर के अबाउट होता है उसको हम डिनोट करेंगे DI से। I is the symbol of moment of inertia. Elementary shell का ले रहे तो आगे आपको डी भी लगाना पड़ेगा। इसका फॉर्मूला होता है 2/3 मास इंटू रेडियस का स्क्वायर। मास आपको लेना है एलिमेंट्री शेल का और उसके मास को हमने डिनोट किया है dm से, और जो रेडियस है एलिमेंट्री शेल की वो यहाँ से लेके यहाँ तक है, मीन्स उसकी वैल्यू जो है वो है x, तो आपको x square भी लिखना पड़ेगा। dm की वैल्यू हम थर्ड इक्वेशन में निकाल चुके हैं जो कि निकल के आई थी 3m x square dx upon r2 का क्यूब माइनस r1 का क्यूब। तो हम 3 से 3 कैंसिल कर देते हैं तो x square into x square x की पावर 4 हो जाएगा, तो di की वैल्यू आ जाएगी 2m upon r2 का क्यूब माइनस r1 का क्यूब x की power 4 dx, x square into x square x 4 हो गया। ये हमारी फोर्थ इक्वेशन आ गई। तो हमारे पास एलिमेंट्री शेल का moment of inertia आ चुका है डायमीटर के अबाउट। अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, इसको सिंपली इंटीग्रेट करेंगे और हमें moment of inertia मिल जाएगा पूरे hollow sphere का अबाउट डायमीटर, और ये स्टेप्स किए जाएंगे अब नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो स्टूडेंट्स लास्ट सेक्शन में हम एलिमेंट्री शेल का moment of inertia निकाल चुके थे डायमीटर के अबाउट, जो कि निकल के आया था di is equal to 2m upon r2 की क्यूब माइनस r1 की पावर क्यूब x की पावर 4 dx। ये हमारी फोर्थ इक्वेशन थी। अब हमें पूरे hollow sphere का moment of inertia निकालना है डायमीटर AB के अबाउट। तो आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों तरफ इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो आप लाइन लिखेंगे इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, यहाँ भी इंटीग्रेशन का साइन लगाएंगे लेफ्ट हैंड साइड पे और राइट हैंड साइड पे भी इंटीग्रेशन का साइन लगाएंगे। और लिमिट्स आपकी क्या रहेंगी, देखिए स्टूडेंट जो हमने एलिमेंट्री शेल ली है इसकी मिनिमम रेडियस कितनी हो सकती है, R1 हो सकती है, और मैक्सिमम रेडियस इसकी कितनी हो सकती है, R2 हो सकती है। मीन्स x की जो मिनिमम वैल्यू होगी वो R1 होगी और x की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो R2 तक हो सकती है। तो लिमिट्स हमें यहाँ पर लेनी पड़ेंगी R1 से लेके R2 तक। 2m constant है बाहर ले लिया, R2 की पावर क्यूब माइनस R1 की पावर क्यूब कांस्टेंट है इसे हमने बाहर ले लिया, अंदर बचेगा x की पावर 4 dx R1 से लेके R2, और इधर d से इंटीग्रेशन कैंसिल हो जाएगा तो ये I आ जाएगा। तो 2m upon r2 की पावर क्यूब माइनस r1 की पावर क्यूब x की पावर 4 का इंटीग्रेशन क्या होता है, x की पावर 5 बाई 5 R1 से लेके R2 यहाँ आ जाएगा, और 5 कांस्टेंट है इसको हम बाहर ले लेंगे। और पहले हम x की जगह अपर लिमिट पुट करेंगे, अपर लिमिट R2 है तो पहले x की जगह R2 put किया जाएगा, ऊपर 5 है पावर में तो 5 भी लगाया जाएगा, माइनस लोअर लिमिट करेंगे, x की जगह R1 put किया जाएगा ब्रैकेट के अंदर, ऊपर 5 है तो 5 भी लगाया जाएगा। तो स्टूडेंट सिंप्लीफाई फॉर्म में इसको हम कैसे लिख सकते हैं, I is equal to, ये हमने डायमीटर AB के अबाउट निकाला है तो यहाँ पर आप AB भी लिख सकते हैं, 2m 5 ऐसे रखेंगे और r वाले टर्म सारे अंदर रख देंगे बड़ी ब्रैकेट के अंदर। तो r2 की पावर 5 माइनस r1 की पावर 5 इसको भी अंदर ले जाएंगे, r2 की पावर क्यूब माइनस r1 की पावर क्यूब। तो स्टूडेंट्स hollow sphere का जो moment of inertia होता है डायमीटर के अबाउट वो इतना होता है। इसके नेक्स्ट सेक्शन में हम निकालेंगे moment of inertia of hollow sphere about tangent.
तो स्टूडेंट्स आ चुके हैं हम last section of this topic में, जिसमें हम निकालेंगे moment of inertia about tangent. पिछले सेक्शंस में हमने देखा था कि moment of inertia कितना होता है hollow sphere का डायमीटर AB के अबाउट। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको एक सिंप्लीफाइड डायग्राम बनाना पड़ेगा सेकंड पार्ट करने के लिए। तो आपको इसमें एक टेंजेंट ड्रॉ करना है, LM एक टेंजेंट है, एक डायमीटर AB ऐसे ही रहेगा हमारे पास क्योंकि इसकी जरूरत पड़ने वाली है हमें, और रेडियस आपको इनर रेडियस R1 है, आउटर रेडियस R2 है और इसका सेंटर O है। तो ये सब कुछ आपको सेकंड डायग्राम में दिखाना पड़ेगा। देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप LM axis के अबाउट moment of inertia निकालना चाहते हैं, मींस टेंजेंट के अबाउट moment of inertia निकालना चाहते हैं, तो आपको यूज करनी पड़ेगी थ्योरम ऑफ पैरेलल AXIS, जो हमें ये कहती है कि LM axis के अबाउट कितना moment of inertia होगा जितना इस AB axis के अबाउट है, प्लस मास कितना है इस hollow sphere का, multiply square of the distance between these two axis, इन दोनों एक्सिस के बीच में डिस्टेंस कितना होगा वो होगा आउटर रेडियस R2 के बराबर, उसका आपको स्क्वायर करना पड़ेगा इस hollow sphere के मास के साथ, तो आपको moment of inertia मिल जाएगा LM axis के अबाउट। देखिए स्टूडेंट्स, पैरेलल एक्सिस क्या होती है, थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस क्या होती है, उसकी स्टेटमेंट, उसकी मैथमेटिकल फॉर्म, उसकी डेरिवेशन जो है ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस यहाँ पर यूज होने वाली है। LM axis के अबाउट कितना moment of inertia होगा वो हम निकालेंगे थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस से। तो आइए देखते हैं सेकंड पॉइंट के हेडिंग में क्या बनाएंगे, अबाउट अ टेंजेंट। तो आपको लाइन लिखनी पड़ेगी, let LM be a tangent to the hollow sphere. LM एक टेंजेंट है जो हमने hollow sphere पर ड्रॉ किया है। Using theorem of parallel axis. Theorem of parallel axis हमें क्या कहती है, moment of inertia about LM means tangent will be equal to sum of moment of inertia of the hollow sphere about AB multi and product of mass of hollow sphere and square of perpendicular distance between these two axes, जो कि है R2 के बराबर। तो स्टूडेंट्स IAB की वैल्यू हम पिछले सेक्शन में फाइंड कर चुके हैं। moment of inertia डायमीटर के अबाउट कितना होता है hollow sphere का, वो हम फाइंड कर चुके हैं पिछले सेक्शन में, जो कि निकल के आया था 2/5 m R2 की पावर 5 माइनस R1 की पावर 5 डिवाइड बाय R2 की पावर क्यूब माइनस R1 की power cube plus m R2 square. तो उसको आप फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते, तो उसको आप एज it is रखेंगे। तो स्टूडेंट्स ये जो क्वेश्चन है आपको theorem moment of inertia of hollow sphere, ये आपको मैक्सिमम 6 मार्क्स में, मिनिमम जो है 4 या 5 मार्क्स में आ सकता है। अगर आपको सिंपली क्वेश्चन आता है कि derive moment of inertia of hollow sphere, तो आपको यहाँ तक करके आना है, दोनों पॉइंट्स मेंशन करके आने हैं, डायमीटर या टेंजेंट तक, दोनों पॉइंट्स आपको पेपर में करके आने पड़ेंगे। अगर आपको सिंपली ये आता है कि derive moment of inertia of hollow sphere about diameter, तो आपको सिर्फ पिछले सेक्शन तक करना है, टेंजेंट का करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको आता है कि moment of inertia ड्राइव करो hollow sphere का अबाउट टेंजेंट, तो आपको डायमीटर के अबाउट भी निकालना पड़ेगा, फिर आपको ये टेंजेंट के अबाउट निकालना पड़ेगा, क्योंकि डायमीटर के अबाउट अगर हमें पता होगा AB के अबाउट, तभी हम टेंजेंट के अबाउट निकाल पाएंगे, क्योंकि थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस तभी लग पाएगी। तो स्टूडेंट्स ये चीजें आपको करके आनी पड़ेंगी एग्जाम के अंदर। तो स्टूडेंट्स I hope आपको आज का टॉपिक और आज की डेरिवेशन जो है वो समझ आई होगी। मिलेंगे किसी और वीडियो में, till then thank you so much.